आपका H.T. News बनेगा आपकी आवाज पलपल के अपरादों से कराएंगे आपको रूबूरू नहीं होने देंगे किसी पे भी अस्तिया चार हम है आपके साथ और देखे लिए H.T. News नंकाना साहिब गुर्द्वारे का मामला अभी शांद भी नहीं हुआ था पाकिस्तान की फजीहतों का दौर अभी थमा भी नहीं था कि पेशावर में एक सिख अलपसंख्यक की भोली मार कर हत्या कर दी गए किसी अग्यात्र शक्स ने पाकिस्तान के पब्लिक न्यूस चैनल के सिख एंकर हर्मीद सिंग के छोटे भाई परबंदर सिंग को सरयाम भोलियों से चलनी कर दिया अपने जवान भाई की डेट बोडी के पास बेबसी के आंसु भाई है सिख बद्रकार हर्मीद सिंग अब पाकिस्तान की होकुमत से सवाल पूछ रहे हैं कि कहां गए पाकिस्तानी होकूमत के वेधावे जिसमें वो कहती है कि पाकिस्तान में अखलियत बेहत मैफूज है हरमीद सिंग पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान से कह रहे हैं कि आँखे खोलो इम्रा और तसवर के दुनिया से बाहर निकल कर पाकिस्तान की हाकिकत से बावस्ता होने की हिम्मत दिखाओ यह बेबसी है पाकिस्तान में रहने वाले हर धर्म के अख्लियतों की हत्यारे बे खौफ हैं चोटी चोटी बातों पर संत्यकों को गोलियों से भून देते हैं, बेरहमी से कतल कर देते हैं और पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान अपने मुलक के इस खौफनाक हकीकत पर बड़ी ही बेशर्मी से परदा डाल कर दुनिया के सामने इंसानियत और मानिवी संवीदना का तराना पूरी तरन्नुम के साथ अलापते हैं जिस सिख युवा की हत्या हुई है, उसका भाई पाकिस्तानी न्यूस चैनल का एंकर है बेगुना भाई की हत्या से भीतर तक तहला हुआ, लेकिन उसे पता है कि इंसाफ की उमीद बेमानी है लहाजा वो पाकिस्तान के अल्प संक्यकों से गुजारिश करता है कि उठो और इस जुल्म और सितम के खिलाफ आवाज उठाओ क्योंकि एक एक कर सबकी बारी आने वाली है मैं सबसे यही गुजारिश करूँगा चाहे मुझे जिस लेवल में भी बात करनी पड़े मैं करूँगा जब तक गोर्मेंटा पाकिस्तान मेरी मेरे भाई के कातिलों को सानने नहीं लाते तब तक मैं खुद भी चैंसे नहीं बेटूँगा और मैं जितना भी मुझे सके मैं अपनी बोर्मेंटा रहूँगा तो कि आज जो लाश है मुझे उठानी पड़ी है ये नामुराद हाकिकत है पाकिस्तान के अलप संख्यकों की जो हर वक्त खाव और दहशत के साए में जिंदगी बसर करते हैं तीन जनवरी को ये 130 करोड हिंदुस्तानियों के आराद है गुरुनानक देव की जनमस्थली ननकाना साहिब पर चरम पंथियों ने पथराव किया था और एक पाकिस्तानी युवक इमरान अली जुष्टी ने गुरुगारा ननकाना साहिब की जगर मस्जिद बनाने का दम भरा थी ननकाने दना बदल किया थी गुलामा ने मुस्तवा शेयर ज़ाया अगर इंडा ने अडिना इंची जास नी कीती रफे गाबादी कसंग एस कुर्टवारी जी थाते मुस्तव बनेगी दुनिया भर में इमरान अली चुष्टी का वीडियो वारल हुआ तो इमरान खान के धकोसले की पूल खुल गई पाकिस्तान की हाकिकत बेपरदा हुई तो इमरान खान ने लीपा पोती की कोशिश शुरू कर दी इमरान ने ट्वीट कर भारत से पाकिस्तान के तुलना करते हुए हास्यास्पत रूप से खुद को इंसानियत का मसीहा बताने का फरेव किया इम्रान ने ट्वीट किया कि नंकाना साहिब के नंदनिये घटना और भारत में मुस्लिमों और दूसरे अलपसंख्यकों पर जारी हमलों के बीच बड़ा अंतर ये है कि वो हमारी भाईचारे वाली सोच के खिलाफ हैं जबकि हम जीरो टॉलरेंस रखते हैं और पुलिस और नयायपालिका के साथ मिलकर पूरी सरकारी सुरक्षा देते हैं हसी आती है कि इमरान खान अकलियतों के अधिकार का हवाला देते हूँ भारत से न सिर्फ पाकिस्तान के तुलना कर रहे हैं बलकि खुद को बेहतर भी बता रहे हैं वो भी तब जब उन्हीं की सर्जमी पर एक यवक्त सरयाम सिखों के पवित्र गुरुद्वारे की जगे मस्जित बनाने का गलीज एलान सरयाम करता है और इमरान को लगता है कि पोल पट्टी खुल रही है तो उसी गुंडे से माफी नामा भी दिलवा देते हैं सुनिये तीन जन्वरी को गुरुद्वारे पर पत्थर बाजी के लिए भड़काने वाला और गुरुद्वारा साहिब को गुलाम मस्तफ़ा बनवाने का दम भटने वाला इमरान चुष्टी अब क्या कह रहा है मैं इमरान ले चुष्टी नंकाना साथ से दोस्तों जैसे आपने कल का वाकिया देखा मैं जजबात में काफी सारी बातें कर गया जिसमें सिख्वों के बारे भी की और गुरुद्वारे के बारे भी की कतन हमारा रादा ना था ना किया है कि हम गुर्दवारे का गराओ करेंगे पत्थर बाजी करेंगे ना हमने किया है ना करेंगे इंशालला ताला और जैसे मैं जजबात में काफ़ी सारी बाते कर गया जिक्तों के बारे अगर किसी के दिल अजारी हुई हो जिस जगे पे रहता है तो मैं माज़द रता हूं यह हमारे बाईी थे बाईी हैं और इंशालला ताला रहेंगे और जैसे हम पहले इनकी इज़त करते थे वैसे ही करेंगे अगर किसी को मेरे इस जजबात में जो मैंने बियान दिया था अगर किसी के दिल अजारी हुई हो तो मैं माजब करता हूँ